प्रधानमंत्री जी, आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री JP Nadda ji, सम्मानित मंच और इस सेवा ही संगठन कार्यक्रम में जुड़े हुए हमारे सभी बंधुओं को प्रणाम। एक डॉक्टर होने के नाते मैं माननीय प्रधानमंत्री जी का बहुत ही आभार व्यक्त करता हूं कि उन्होंने अगर लॉकडाउन का अविलंब निर्णय नहीं लिया होता तो अप्रैल के महीने में भारत की भी स्थिति अमेरिका और इटली जैसी हो जाती। मैं माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के फीड the needy कार्यक्रम में साथ देने वाले सभी कार्यकर्ताओं का आज आभार व्यक्त करता हूं कि उनके आह्वान पर bhajpa की इकाई के प्रत्येक बूथ और टोला के कार्यकर्ताओं ने भी फीड the needy कार्यक्रम चलाया। हमारे पास सबसे बड़ी समस्या थी कि हम केंद्रीय नेतृत्व की बातों को कैसे समाज तक पहुंचाएं। उसके लिए हमने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग और ऑडियो ब्रिज का सहारा लेना शुरू किया और इससे न केवल राहत में हमने मदद करने में सफल हुए, बल्कि माननीय उप मुख्यमंत्री जी और माननीय मंत्रियों के ऑडियो ब्रिज से जुड़ने पे गांव की भी जितनी समस्याएं थी वह भी हम खत्म करने में सफल हो पाए। Bihar के प्रत्येक कोने में कार्यकर्ताओं ने फीड the needy अभियान चलाया और शायद ही ऐसा कोई कार्यकर्ता होगा जिसने मोदी टिफिन को अपने जीवन का ध्येय उस समय नहीं माना हो और बिना 5 जरूरतमंदों को खाना खिलाए हुए स्वयं खाना खाया हो। पटना जंक्शन पर रणविजय सिंह जैसे हमारे अनेकों कार्यकर्ताओं ने सार्वजनिक स्थानों पर रह रहे बेसहारा गरीबों को दोनों समय के भोजन को कराए ही, वह किस तरह से रहेंगे इसकी भी चिंता हम लोगों ने किया। पहली बार हमें मालूम हुआ कि Bihar के विभिन्न इलाकों में गोलगप्पा बेचने वालों से लेकर के ईंट के भट्टों तक में प्रवासी काम करते हैं। इन सभी की चिंता हमारे bhajpa के कार्यकर्ताओं ने की। माननीय प्रधानमंत्री जी के आह्वान पर फेस कवर को अपने परिधान का हिस्सा बनाने और बड़ी संख्या में इसके वितरण की जिम्मेवारी bhajpa कार्यकर्ताओं ने उठाया। इस कार्यक्रम में सभी ने बहुत ही ज्यादा सहयोग किया, खास करके हमारे महिला सदस्यों ने। 29 लाख से ज्यादा बांटे गए। इसी प्रकार पीएम केयर्स फंड में सहयोग देने वाले केवल लाखों कार्यकर्ता ही नहीं थे, बल्कि आम जनता ने भी इसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया। उस समय अनुबंध पे बहाल शिक्षकों को Bihar में तनख्वाह नहीं मिल रही थी। उसके बावजूद भी मेरे यहाँ नदी के किनारे एक स्कूल की शिक्षिका सुष्मिता कुशवाहा ने अपनी आर्थिक कठिनाई के बावजूद भी मेरे निवास पर आकर के 11,000 रुपए पीएम केयर्स फंड में दिए। और न जाने ऐसे कितने उदाहरण Bihar के गांवों में बिखरे पड़े हुए हैं।
हमने वृद्ध, बीमारजनों एवं दिव्यांगों की अलग से चिंता की। हमारे 15,000 से ज़्यादा कार्यकर्ताओं ने उनकी व्यक्तिगत सेवा की और उन्हें एक परिवार के अपने हिस्से के रूप में उन सभी के साथ रहा। प्रत्येक इलाके में कोरोना योद्धाओं को न केवल हमने सम्मानित करने का काम किया, बल्कि हैंड सैनिटाइजर, फेस मास्क और उनके कार्य क्षेत्र को डिसइंफेक्शन का अभियान चला करके उन सभी की हम लोगों ने मदद की। हमारा 40वां स्थापना दिवस 35,607 बूथों पर मनाया गया और bhajpa के प्रत्येक कार्यकर्ता ने अपने निवास पर झंडा तोलन का कार्य किया। बाबा साहब भीमराव आंबेडकर जी की जयंती बड़े पैमाने पर हमने चलाया। यह पहला चित्र आप जो देख रहे हैं वह हमारे अरवल के जिलाध्यक्ष अजय पासवान जी और उनकी पत्नी भागमनी पासवान जी का है, जो बाबा साहब को श्रद्धांजलि व्यक्त कर रहे हैं। इनके घर की स्थिति आप देख सकते हैं। उसके बावजूद भी इन्होंने अपने जिले में राहत का कार्य आप सभी के आदेश पर बहुत ही बड़े पैमाने पर और बहुत ही अच्छे ढंग से किया है। तीसरा चित्र हमारे वरिष्ठ नेता श्री राधा मोहन सिंह जी का है, जो स्वयं फूड पैकेट आंबेडकर जयंती के दिन गरीबों में और जरूरतमंदों के बीच में बांट रहे हैं। प्रवासी श्रमिकों की सहायता के लिए सबसे पहला धन्यवाद तो मैं माननीय प्रधानमंत्री जी और रेल मंत्रालय को देना चाहूंगा। अगर उन्होंने श्रमिक स्पेशल ट्रेनों का निर्णय नहीं लिया होता तो शायद हम 10% भी अपने प्रवासी भाइयों को वापस नहीं बुला पाते। दूसरा धन्यवाद मैं उत्तर प्रदेश के और अन्य स्थानों के bhajpa कार्यकर्ताओं को देना चाहूंगा। हमारे चंपारण के गंडक के दियरा से लेके कैमूर के कर्मनाशा बॉर्डर तक जितने भी प्रवासी Bihar में आए, उन सभी ने कहा कि हमने अपने जीवन की एक बहुत बड़ी गलती की थी कि घबराकर हम अपने स्थानों से निकल गए, और अगर bhartiya janata party के कार्यकर्ताओं ने रास्ते में हमें मदद नहीं किया होता तो शायद हम सही सलामत Bihar नहीं पहुंच पाते। उसी प्रकार हमने क्वारंटाइन सेंटर में पतंजलि, सेवा भारती और सांस्कृतिक मंचों के माध्यम से 16,000 केंद्रों पर कोई कार्यक्रम किया, जिससे कि उनका समय भी कट सके और वो अपना ध्यान दूसरे तरफ लगा सके।
Bihar में हमने एक हेल्पलाइन नंबर तो जारी किया ही, पर Bihar के सभी नेताओं ने अपना अपना हेल्पलाइन नंबर जारी किया और कश्मीर से लेकर केरला तक जहां भी प्रवासी फंसे थे उनको मदद करने का काम वहां के संगठनों के सहयोग से किया। उनको भी मैं आभार व्यक्त करता हूं। खास करके इसमें राजीव प्रताप रूढ़ी जी ने के हेल्पलाइन सेंटर ने बहुत ही अच्छा काम किया। सहारनपुर में गुड़गांव से पैदल चल के आए 10 से ज़्यादा लोग बीमार पड़ गए थे और यहाँ से बात करके उन 200 लोगों का सहारनपुर में अलग से ठहराया गया सत्संग भवन में, और उन सभी को सही सलामत उत्तर प्रदेश के मदद से हम Bihar लाने में कामयाब हुए। युवा मोर्चा ने भी एक हेल्पलाइन नंबर जारी किया और जहां भी ब्लड की जरूरत पड़ी हमारे युवा मोर्चा के कार्यकर्ताओं ने फोन पर उस स्थान पर जाकर रक्तदान करने का कार्य किया। हमारी महिला मोर्चा की अध्यक्ष और प्रदेश की सभी महिला पदाधिकारियों का मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने स्वयं फेस मास्क बनाने का कार्य शुरू किया और यह एक ऐसा अनुकरणीय कार्य रहा कि हमारे महिलाओं ने फिर बहुत लाखों की संख्या में मास्क बना करके और बांटने का कार्य किया। हमारे कार्यकर्ताओं का यह अनुभव है और उन्होंने दिल से धन्यवाद दिया कि यह बहुत ही अच्छा कार्य में हम सब शामिल हुए और जो जिन्होंने मदद पाई उन्होंने भी bhajpa कार्यकर्ताओं को बहुत धन्यवाद दिया। मीडिया ने तो कवर किया ही, लेकिन मैं आज उन सभी कार्यकर्ताओं को विशेष धन्यवाद देता हूं जिन्होंने माननीय प्रधानमंत्री जी और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी के आदेश को नरही नारायण सेवा मान करके किसी भी हालत में सोशल मीडिया या अखबार में अपना प्रचार नहीं किया। मैं भी उनको समझाता था कि आप इसको दोगे तो एक उदाहरण बनोगे, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, हम लोग ये समाज का दायित्व कर रहे हैं, हम किसी सोशल मीडिया या अखबार में नहीं डालेंगे। उनको मैं विशेष धन्यवाद देता हूं। इस पूरे समय में हमने एक कार्य जरूर सीखा है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो आत्मनिर्भर भारत का आह्वान किया है, उससे Bihar को स्वरोजगार युक्त Bihar बनाना है। जो 20 लाख करोड़ का पैकेज आपने भारतीयों को दिया है, उसका उपयोग कैसे गांव के सामान्य किसान, सामान्य छोटे रेहड़ी वाले कर सकें, इसके लिए Bihar bhartiya janata party एक बड़ा अभियान चलाएगी। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते।
Bihar के सब bhajpa कार्यकर्ता एवं साथी लोग अभिनंदन के पात्र बानी जा।
काफी लोग कहत रहे कि पूर्वी भारत में बहुत गरीबी बा, वही जा कोरोना ज्यादा फैली, लेकिन रउआ लोगिन सब कोई के गलत साबित कर देगी। लेकिन मैं देख रहा हूं कि खास करके उत्तर प्रदेश, Bihar जैसे राज्यों को चुनौती बहुत है और आप लोगों ने बीड़ा उठाया है कि जो हमारे श्रमिक भाई बहन वापस आए हैं उनका कल्याण करने में कोई कमी नहीं रखेंगे। और मुझे पूरा विश्वास है bhartiya janata party के संगठन पर, कार्यकर्ताओं पर और वहां सरकारों में बैठे हमारे साथियों पर जरूर इस संकट की घड़ी में आने वाले दिनों में भी ऐसे ही जी जान से लगे रहेंगे। फिर एक बार Bihar के सभी साथियों को धन्यवाद।
मैं आमंत्रित करूंगा दिल्ली के।